के अंदर अभी बिग बिलियंज डे चल रहा है जिसके अंदर काफी सारी ओफ़ोर्स और काफी सारे प्रोडोक्स आपको लो रेट में मिल रहा है चलिए हम देखते हैं फ्लिपकाट के अंदर आज कुछ आज की डेट में कौन-कौन से जो प्रोडोक है वो आपको लो रेट मे सबसे पहले देखते हैं फ्लिपकार्ट के अंदर देखें लाइव हो चुका है अभी चल रहा है मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूं अब धियान से देखिए ऊपर जितने भी प्रोडक्स है उसमें लग चुका है लेकिन अभी दो तिन प्रोडक्स में लोक लगा हुआ है क आप देखें धियान से, अभी जो है शेल स्टार्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं, स्मार्ट वोच और लेप्टोप बेक्स और ओपन टूडे जो दिख रहा है आपको उसके अंदर जो अल्रेडी स्टार्ट हो चुका है लेकिन कल से आपको देखने को मिलेगा लेप्टोप लेप्टोप एन टेबलेट्स तो मोबाइल एसेसरीज केमरा तो उन सब की डिल्स जो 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 भी डिल्स मिल रही है वो मैं आपको नीचे जो है वीडियो स्क्रोल करके दिखा रहा हूँ अभी आप देखिए ध्यान से और पढ़िए उसके बाद देखिए एपल की स्मार्ट वोच है जो आपको काफी लो रेट में मिल रही है काफी अच्छे रेट में है फिर से एमसंग गीर स्मार्ट वोच वो जो एमेजोन के उपर हाई रेट में वो भी मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ उसके बाद देख सकते हैं अपको एपल की जो है स्मार्ट वोच है वो सब है जिसके अंदर हजार दो जार रुपे के आसपास कुछ मेरे क्याल से अभी बिग बिलिंस डेश के अंदर आपको जो है छूट मिल रही है इतनी ओफर्स मिल रही है लेकिन इसके साथ अगर आपको HDFC का डेविट काड यूज करोगे या क्रेडिक काड यूज करोगे या फिर आप उनसे EMI करोगे तो 10% आपको अंदर स्पोर्ट यानि कि इंस्तन्ट डिस्काउंट मिल जाएगा उसके बाद बात करते हैं हम सैमसंग गीर की सैमसंग गीर का इसमें आप फिलिप कार्ड में भी रेट देखो उसके बाद यही चीज हम देखो Google के अंदर सर्च में जाकर दिखाते हैं कि दूसरे पोर्टल जो क्या-क्या रेट में जो यह चीजे सेल कर रहे हैं है आप ध्यान से देखिए वहाँ पर आपको दिखाई देगा एमेजोन फिलिप कार्ड का पहला जो स्मार्ट वोच फिलिप कार्ड का है उसके बाद जो एमेजोन का है बहुती बड़ा डिफरेंस आपको दिखाई देगा आप खुद देखिए तो दरसल फिलिप कार्ड जो हमें काफी प्रोड़क के अंदर काफी अच्छी और लो रेट वाली डिल्स देर आया भी तो अच्छी बाद है और काफी सारे प्रोड़क के नीचे एच्टी उपसी का 10% इंस्टन डिस्काउंट का ये बेनर भी लगा हुआ है चाहे आप प्रिकार यूज करो या फिर उसको ये माइक करो